नमस्कार साथियों, आज मैं आप लोगों के लिए बिना ईस्ट का लेकिन मार्केट जैसा परफेक्ट pizza Base की रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत ही इजी रेसिपी है ये और इसको दो तीन दिन तक स्टोर भी किया जा सकता है। अगर आपके घर में फंक्शन हो या आप गेस्ट आने वाले हो तो आप दो तीन दिन पहले इस बेस को बना के रख लीजिए और फटाफट पाँच से सात मिनट के अंदर पिज़्ज़ा रेडी हो जाएगा। इसको हेल्दी बनाने के लिए थोड़ा सा मैंने इसमें गेहूँ का आटे का भी यूज़ किया है। बहुत पतला क्रस्ट है इसका, मतलब बेस इसका बहुत क्रिस्पी और बहुत टेस्टी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए टू थर्ड Cup Milk में वन टीस्पून Vinegar मिला दिया है मैंने। पाँच मिनट ऐसे ही रहने देना है। पाँच मिनट के बाद ये थोड़ा सा कर्डल हो जाएगा। आप इसकी जगह डायरेक्ट टू थर्ड Cup दही का भी यूज़ कर सकते हैं। ये थ्री फोर्थ Cup मैंने मैदा लिया है, All Purpose flour है ये, और इतना ही क्वांटिटी थ्री फोर्थ Cup गेहूं का आटा लेना है। इसमें हाफ टी स्पून से थोड़ा ज़्यादा Baking Powder डालिएगा, मतलब three fourth teaspoon baking powder, three fourth teaspoon baking soda और वन टीस्पून नमक। नमक थोड़ा ज़्यादा कम आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। वन टेबल स्पून मैंने इसमें हनी डाल दिया है। आप इसकी जगह शुगर पाउडर भी एक चम्मच डाल सकते हैं। इन सबों को अच्छे से मिला लेना है और मिलाने के बाद दूध और Vinegar का जो मिक्सचर है ना, उससे इसका बहुत ही अच्छा मुलायम आटा गूंथना है। अगर ज़रूरत हो तो थोड़ा सा पानी भी आप इसमें डाल सकते हैं। एक चम्मच पानी मैंने इसमें डाला है और डाल के इसका एकदम मुलायम सा आटा गूंथना है। ये पंद्रह ग्राम Salted Butter है, इसको भी मैं इसमें डाल देती हूँ और अब इसको अच्छे से तीन चार मिनट नीडिंग अभी और भी करनी है। अब इसको प्लेटफॉर्म पे रख करके इसको अच्छे से मसल मसल के इसका आटा लगाना है। तीन चार मिनट अच्छे से मसल दीजिएगा, बस आटा तैयार हो जाएगा। ये इम्पॉर्टेंट स्टेप है, इसको मिस नहीं कीजिएगा। ये देखिए, तीन चार मिनट तक अच्छे से गूंथने के बाद आटा तैयार हो गया है। ये इस तरह का सॉफ्ट होना चाहिए। अब आटे को दो भागों में डिवाइड कर दिया है मैंने। एक पोर्शन लेके इसका गोला बना लेना है। ऊपर से थोड़ा सा सूखा मैदा भी छिड़क दिया है मैंने। अब इसको रोटी की तरह बेलना है।
इसकी मोटाई लगभग हाफ सेंटीमीटर के अराउंड में होनी चाहिए। एक बेकिंग ट्रे लेना है, उसमें थोड़ा सा बटर डाल के इसको अच्छे से टिश्यू से मिला देना है। अब जो बेली हुई रोटी थी, मतलब pizza Base है, इसको ट्रे में रख दिया है। अब थोड़ा सा मार्केट की फिनिशिंग देने के लिए मैंने ये नाइन इंच का कटर यूज़ किया है। ये केक रिंग है, इससे मैं इसको कट कर रही हूँ ताकि बिल्कुल गोल शेप में मार्केट की तरह ये बेक होने के बाद तैयार हो। एक्स्ट्रा पोर्शन को निकाल लेना है, लेकिन इसको फेंकना नहीं है। इसको फिर से बेल के एक मिनी pizza Base तैयार हो जाएगा। अब कटर को निकाल दिया है मैंने, थोड़ा सा हाथ से फिनिशिंग दे रही हूँ मैं। अब टूथपिक या फोक जो भी आपके पास अवेलेबल हो, उससे इसमें ढेर सारे होल्स कर देने हैं। ये बहुत ज़रूरी है ताकि बेक होने के बाद पिज़्ज़ा बिल्कुल फ्लैट रहे। अब ओवन को प्रीहीट करना है 180 डिग्री टोस्ट मोड और 10 मिनट के लिए प्रीहीट करना है। इसके बाद उसी मोड पे 10 मिनट के लिए बेक भी करना है। ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और pizza Base बेक होके बाहर आ गया है। अब इसको इसी तरह से 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देना है। लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट के जैसा pizza Base. तो आप भी अपने pizza Base में ज़्यादा से ज़्यादा होल कीजिएगा ताकि वो फ्लैट बेक हो। थिकनेस भी कितना अच्छा है, ना ज़्यादा ना कम, पीछे से भी अच्छे से बेक हुआ है। तो है ना ये परफेक्ट रेसिपी। अब फटाफट एक पिज़्ज़ा भी बना के आपको दिखला देती हूँ मैं। जब भी आपको बनाना हो फटाफट से pizza Base पे ढेर सारा पिज़्ज़ा सॉस लगा दीजिएगा या टोमेटो केचप लगा दीजिएगा। इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ को डाल दिया है मैंने। ये घर में जो भी सब्जियां अवेलेबल थी उसको भी काट काट के इसके ऊपर में मैंने डाल दिया है। ऊपर से ये पिज़्ज़ा सीजनिंग को भी मैं डाल रही हूँ। इसकी जगह आप ऑरिगेनो चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं। अब ओवन को प्रीहीट भी करना है टोस्ट मोड पे 10 मिनट के लिए 180 डिग्री पे। प्रीहीट होने के बाद अब इसको बेक भी करना है उसी टेम्परेचर पे 8 से 10 मिनट के लिए। अगर बेस ज़्यादा क्रिस्पी पसंद हो तो 2-3 मिनट और एक्स्ट्रा बेक कर लीजिएगा। मेरा पिज़्ज़ा तो बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। कितना प्यारा दिख रहा है ना।
अब इसके पीसेस कट करके मैं आपको हर एंगल से दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि कितना अच्छा बेस बना हुआ है। ना बहुत ज़्यादा मोटा है, ना बहुत पतला है और एकदम बराबर सिका हुआ है। ये दूसरा पीस भी उठा के दिखला रही हूँ मैं आपको। कितना अच्छा बेक हुआ है। तो है ना बहुत यूज़फुल रेसिपी। आप कभी भी इसको बना के रख लीजिए और दो तीन दिन के बाद भी आप इसको फटाफट पिज़्ज़ा बना करके रेडी कर सकते हैं पार्टी में। ये पीछे से भी देख लीजिए कितना अच्छा सिका हुआ है ये। तो उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। तो जो नए हो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप सबों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।